Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। थंबनेल और टाइटल देख के आप समझ गए होंगे कि मैं किसके बारे में बात करने वाली हूँ। यहाँ पे सावित्री नए घर बना रही है। नए, जैसे कि आप सब कल और परसों और आज का भी वीडियो देखे होंगे तो उसमें सावित्री जो है कभी अपने हस्बैंड को बोल रही है कि पंचायत मतलब इंजीनियर के पास जाइए और फिर मैप लेके आइए, घर का कैसे बनेगा। तो कल की वीडियो में इनके हस्बैंड जो हैं मैप लेके आए थे, जिसमें सावित्री ने पूरा दिखाया कि ये है हमारे घर का मैप। और सावित्री बोल रही है यहाँ पे पैसे की कुछ ज़्यादा ही दिक्कत हो रही थी, तो यहाँ पे सनातन ने बोला था कि मैंने दीदी का एक लाख रुपये ट्रांसफ़र कर दिया है। अब सावित्री बोली थी अपने भाई से, मुझे लगता है कि बोली थी कि भाई पैसे का मामला है, अगर सोशल मीडिया में जितना कम करे उतना ही अच्छे है, क्योंकि मतलब ऐसे भी स्त्री हो गया, पैसे हो गए, जितना छुप के हस्बैंड रखता है उतना ही अच्छा होता है। मगर आजकल सोशल मीडिया का ज़माना है तो कोई भी ऐसा औरत नहीं है या इतना फैसिलिटी आ गया, पढ़ाई लिखाई सब कुछ, तो पहले ज़माना में ज़्यादा था कि अपनी औरत को और पैसे को छुपा के रखना चाहिए। मगर आजकल की कोई भी औरतें जो है छुप के नहीं रहती हैं, हर कोई सोशल मीडिया पे है या हर कोई वर्क करता है, कोई आर्मी में है तो कोई पुलिस में है तो कोई कुछ, मतलब हर कोई हर इंडस्ट्री में फैला हुआ है। तो औरतों को छुपा के रखना तो, तो अब इसको साइड में रखिए, क्योंकि अब कोई छुप के नहीं रहने वाला है। पैसे की बात करते हैं तो पैसे जितना हो सके पैसे के बारे में कम ही से कम ही बताना चाहिए तो वो ठीक होता है। मगर अगर सोशल मीडिया पे बात छिड़ ही गई है तो सावित्री ने बोला था कि भाई सोशल मीडिया पे हम पैसे की जिक्र नहीं करेंगे। तो यहाँ पे सावित्री ने झूठ बोला कि भाई मुझे दस लाख रुपये दिया है। मतलब गुस्से में आके कोई भी हो जाता है कि जैसे हमने अपना भाई से बात किया, उसने कुछ और बोला और उसने शो अप कर दिया पैसे का। वैसे मुझे नहीं लगता कि वैसे दस लाख दिया है। अब जो बंदा दस लाख रुपए बिंदास हो के दे सकता है, मतलब बिना सोचे समझे, जैसे सावित्री बोली है कि मेरा सनातन जो है बिल्कुल मतलब एक लाख बोला है मगर एक लाख बिल्कुल नहीं दिया है, उसने बहुत पैसे का अमाउंट मुझे दिया है, जो कि मुंह से तो नहीं बोली है सावित्री, मगर हेडलाइन में जो टाइटल होता है सावित्री ने पूरा साफ साफ लिखा था कि मेरा भाई मुझे घर बनाने के लिए दस लाख रुपए भेजा है, जो कि बिल्कुल गलत है। अब सावित्री मतलब गुस्से में आके ये डिसीजन लिया है, मतलब हो जाता है ना कि मैं कुछ बोल रही हूँ ये कुछ कर रहा है, इस तरीके से सावित्री ने ये, ये बात झूठ बोला। सावित्री ये भी बोली है कि मैंने भाई से पैसा नहीं मांगा है, मगर भाई भेज दिया, अपने मन से भेजा। आप खुद सोचिए थोड़ा दिमाग लगा के कि जो सावित्री के अभी वैसे अकाउंट नहीं खुला, सावित्री खुद बोली है कि मेरे नाम से अभी अकाउंट नहीं खुला है, तो यानी सनातन का जो जीजा जी गणेश जी हैं, यानी सावित्री के हस्बैंड, उनके अकाउंट में जाता है। अब यहाँ पे बात होती है कि सोचिए, शर्म नहीं आता है गणेश जी को, शर्म नहीं आता है कि साले के पैसा लेते हुए बोलते हैं कि जब शादी हो रही थी ना तो फिर बातें हो रही थी और बीच में सनातन ने हेडलाइन डाला था कि जीजा जी बुलेट बाइक लेने के लिए कर रहे हैं, पैसे की डिमांड हो रही है, ऐसे वैसे बहुत सारी इस तरीके से हेडलाइन इनकी सावित्री के शादी से पहले हो रहा था। तो सावित्री के हस्बैंड वीडियो कॉल में, ये तो हेडलाइन की बातें मैं बोल रही हूँ, वीडियो कॉल में खुद सावित्री के हस्बैंड यानी गणेश जी बोल रहे थे कोई बात नहीं, टेंशन मत लो, अगर पैसे कोई दिक्कत उक्कत है तो मैं संभाल लूँगी, आप बस अपना शादी की तैयारी करिए, कोई दिक्कत की बात नहीं होगी, पैसे की टेंशन मत लीजिए। अब यहाँ पे मैं बात कर रही हूँ कि जब कोई टेंशन ही नहीं है पैसे की तो अब भी क्यों मांग रहे हो पैसे। और चलिए, ये तो मांगा मांगी वाला थोड़ा सा शर्म नाम चीज़ नहीं है, इसलिए मांगते चलो कोई नहीं, रिश्तेदारी में मांगने की बात होती है। अगर सावित्री के अकाउंट में जाता ना तो उतना नहीं लगता, ठीक है, क्योंकि सावित्री ने अपने भाई के साथ मेहनत किया, रात दिन करके मेहनत किया है। सावित्री का अगर भाई सनातन 10 लाख भी देता है तो कोई बड़ी भारी बात नहीं है, ठीक है ना। जो सोशल मीडिया पे काम करते हो वो समझते हैं कि कितना व्यूज में कितना किसकी कमाई होती है, तो अच्छे तरीके से समझ सकते हैं कि सनातन की कितनी कमाई हो रही है, कितनी अर्निंग हो रही है, ठीक है ना। तो 10 लाख भी दे दिया तो कोई बड़ी अमाउंट नहीं दे दिया है यूट्यूबर के लिए, ठीक है। गरीब लोगों के लिए तो बहुत बड़ा अमाउंट है, गरीब लोगों के लिए या 100 रुपये किसी का नहीं देता है तो 1 लाख तो बहुत है। मगर जो यूट्यूबर हैं जिनको अच्छी खासी व्यूज आ रही है, अच्छी खासी अर्निंग हो रही है, उनके बारे में हम बातें कर रहे हैं कि 10 लाख भी कोई मायने नहीं रखता, ठीक है। ये एक, ए, एक महीने में पंद्रह लाख, पंद्रह लाख के आसपास मतलब वो कमाता होगा सनातन, ठीक है ना। सनातन का अर्निंग 15-20 लाख मंथली आता होगा। अब सोचिए, अब इतना दे दिया तो कौन सा, उसमें भी क्या सावित्री रात दिन अपना भाई के चैनल पे मेहनत किया है, ठीक है ना। अगर वो चैनल पे मेहनत नहीं करता, सब कुछ सनातन का ही क्रेडिट रहता तो लोगों को लगता कि हाँ भाई ने मेहनत किया, चलो भाई मेहनत तो कर दिया, चलो उसको भी साइड में रखते, ठीक है। ये भाई बहन का रिश्ता था, वो मांगा होगा तो दिया होगा। मगर यहाँ पे सावित्री बोल रही है कि जब भी होगा तो हम रिटर्न कर देंगे भाई, भाई को पैसा, जब भी होगा तो लोन लेके रिटर्न करें या जैसे भी हो मैं रिटर्न कर दूंगी। वो भी उसने कबूल किया है सावित्री ने। नहीं भी करेगा तो कोई नहीं, सावित्री का हक है। सावित्री ने मेहनत किया है सनातन चैनल पे, दोनों भाई बहन रात दिन मेहनत करके कि दोनों का 50-50 होना चाहिए। अब सावित्री ने, सावित्री के शादी में भी सिंपल तरीके से ही शादी हुआ है, कोई 5 स्टार तो हुआ नहीं है। थोड़ा सा रिसेप्शन था तो ऐसे नॉर्मली रिसेप्शन हर किसी का शादी में हो जाता है। बड़े बड़े यूट्यूबर आए थे, ज़्यादा कोई फैमिली मेम्बर वगैरह तो था नहीं, ज़्यादा कोई रिश्तेदार तो था नहीं। इनका कुल घर का वही सिस्टर थी और जो भी द, दस पाँच यूट्यूबर को जो भी निमंत्रण दिया था वो थे और बाकी गांव का तो कोई नहीं था क्योंकि गांव से तो बनती नहीं है तो गांव वाला भी नहीं था। तो ज़्यादा रिसेप्शन में भी ज़्यादा खर्चा नहीं हुआ होगा, जो भी इतना तो नॉर्मली सबकी शादी में खर्चा होता है, ठीक है ना। तो सनातन का तो सारा पैसा बच गया और गणेश तो शादी में पैसा लिया नहीं है, बिल्कुल तिलक नहीं लिया है। और यहाँ पे हम बात करते हैं, चलिए इस, इस बात को भी साइड रख दीजिए, ठीक है ना। यहाँ पे मैं बात करती हूँ जो सावित्री बोल रही थी कि मेरे हस्बैंड जो है चालीस लाख के चालीस हज़ार के होटल में स्टे करवाए हैं एक दिन का। तो पहले बंदे का क्या होता है, पहले जो गरीब लोग होते हैं पहले इसको खाना होना चाहिए, कपड़ा होना चाहिए, फिर मकान, रोटी कपड़ा और मकान। हर कोई इंसान की ये सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट ज़रूरत होती है। बाकी आप क्या कर रहे हो नहीं कर रहे हो, बाहर में आप किस तरीके से रह रहे हो, शो अप करने की ज़रूरत ही नहीं होती है। पहले नॉर्मली गरीब लोगों की मैं बातें कर रही हूँ जिसको सच में सबसे इम्पॉर्टेंट ज़रूरत होती है। सबसे पहला नंबर खाना, उसके बाद दूसरे नंबर में कपड़ा, उसके बाद रहना। खाना, कपड़ा और मकान, ये तीन चीज़ें बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। अगर जैसे कि आपको पता है कि जो गणेश हैं बहुत ही फ्रॉडी है, बहुत ही ब्लैकमेल करके बातें करता है, उसके पास कुछ भी नहीं है, ना ही इसका अभी तक परिवार का कुछ असलियत पता चला है कि कहाँ से इसका ख़ानदान है, कहाँ से क्या, कुछ भी एबीसीडी अभी तक पता नहीं चला है, ठीक है ना। चलिए भाई, बहुत ज़्यादा अभी हम सब कंटिन्यू बहुत दिनों से सावित्री का वीडियो देख रहे हैं तो थोड़ा सा अब अब समझ रहे हैं कि वो जो क्या बोलते हैं, जो संदिग्ध मामला वाला जो फैमिली मेंबर का जो संदिग्ध था, किसी को भी अता पता नहीं था, उसके बारे में हम सब थोड़ा धीमा हो गए कि चलो अब सावित्री के लाइफ है, अब सावित्री जाने कि वो अपने मन से शादी किया, क्या सोच के शादी किया था। जो लड़की रात दिन मतलब जो लड़की मतलब दस से पंद्रह लाख रुपए महीने कमाती है, या दस से पंद्रह नहीं भी मानते हो तो चलो भाई चार से पाँच लाख रुपए मंथली कमाने वाली लड़की ऐसे लड़का से क्यों शादी किया। ये तो अभी जो है ना क्या सोच सकते हो, एक बहुत बड़ा प्रश्नवाचक चिन्ह बन के रहा है। अब सावित्री ही जब तक वो ओपनली नहीं बताएगी तब तक लोग ओ, क्या बोल सकते हैं, कुछ नहीं बोल सकते हैं। और अब यहाँ पे मैं बातें करती हूँ कि जो बंदा मतलब जिसको रहने की ठिकाना नहीं होता, पीने की पानी के ठिकाना नहीं होता, हर चीज़ को मतलब बाहर से करना पड़ता है, किराए के मकान में रह रहा है ना अपना ज़मीन है, तो उस बंदे को जो चालीस हज़ार के होटल में स्टे करवाया था अपनी पत्नी को, वैसे तो ये बात पूरा हंड्रेड परसेंट झूठ है चालीस हज़ार के होटल वाला, मगर सावित्री ने बोला है, वैसे सामने से ना लोगों को समझ में आ जाता है कि कौन खर्चा कर रहा है। वैसे सावित्री अगर खर्चा भी हुआ होगा तो सावित्री अपने बैंक से दिया होगा, ठीक है ना, सावित्री अपने बैंक अकाउंट से दिया होगा।
पैसे, ठीक है। और यहाँ पे मैं बातें करती हूँ कि ये तो बहुत बड़ा मतलब फ्रॉड था। चालीस हज़ार वाली जो बातें थी ना कि चालीस हज़ार के होटल में स्टे करवाया था गणेश हमारा पति हमारे लिए, क्योंकि इनका सपना था। और कुछ टाइम पहले सावित्री के हस्बैंड ने महा प्रसाद भी रखा था, मंदिर में जाकर प्रसाद भी बांटा था। तो चलो अच्छी काम होती है, अच्छे काम करते रहो, भगवान आपके साथ रहते हैं। तो उसने सावित्री के लिए मतलब मन्नत मांगी थी कि हमारी अच्छी लड़की से शादी हो जाएगी तो भगवान हम प्रसाद बांटेंगे, जिसमें सावित्री के हस्बैंड जो है वेज बिरयानी बांटे थे और साथ में जलेबी वगैरह था। तो अच्छा था, चलो भाई शुभ काम करते हैं। वैसे भी आप सबको पता है कि सावित्री खुद बोली है कि हमारा जो पति है थोड़ा पंडित हैं, पुजारी हैं, इनकी फैमिली, तो लोगों को पता लग ही गया होगा कितने पुजारी हैं, कितना क्या है। तो इस बात को फिर हम साइड कर देते हैं, ठीक है। मगर ये जो चालीस हज़ार वाली बातें हैं ना, मतलब जो 10 लाख वाला है वो अभी तक हमें पच नहीं रहा है, मतलब लग रहा है कि अंदर नहीं जा रहा है 10 लाख वाली बातें, ठीक है ना। चलिए कोई नहीं, अब यहाँ पे वैसे चालीस हज़ार के जो होटल में रहा था, पहले बंदे का तो घर लेना चाहिए था, अपना आशियाना बनाना चाहिए था, जब अस्थिर हो जाता। वैसे सावित्री के ऊपर ना सच बताऊँ ना, मुझे मुझे भी बहुत ही रोना आता सावित्री का हालत देख के। सावित्री इतनी कम उम्र में इतना बड़ा, मतलब इतना समझदारी से काम करना, सच में मतलब इसके दिल को देख के ना मुझे भी बहुत ज़्यादा इमोशनल होती हूँ। मगर क्या करें, कुछ गलती मतलब इनकी वीडियो में या फिर इनके हस्बैंड को लेके या फिर पैसे की बातें आती है या फिर झूठ, तो मतलब वीडियो बनाना पड़ता है। मगर सच बताऊँ ना, दिल से सावित्री के लिए बहुत ज़्यादा ही रिस्पेक्ट है। जिस घर से सावित्री उठ के आई है, जिस घर में शादी करके आई है, जिस जिस दुख तकलीफ़ को सावित्री ने पहले देखा था, उसी टाइप का दुख तकलीफ़ अभी भी सावित्री को देखने को मिल रहा है। बोलते हैं ना कि लड़की अगर शादी से पहले अपने मायके में जो दुख तकलीफ़ करती है वो बाद में सुखी जीवन जीती है, मतलब ऐसे सब मानते हैं कि ससुराल में उसको सुखी संपन्न मिलता है। मगर सावित्री जो है अपना सुखी संपन्न जीवन बनाने के लिए खुद कड़ा मेहनत कर रही है, खुद के बदौलत अपनी ज़िंदगी को इम्प्रूव कर रही है कि कैसे हमें पूरी ज़िंदगी जीना है खुद के बदौलत। यहाँ सावित्री के शादी हुआ था तो उनके इसके हस्बैंड जो है घर का न मेक ओवर करवाया था, न पेंटिंग करवाया था, न घर का सड़ा गला जो बर्तन है उसको चेंज करवाया था। हर किसी का शादी होता है तो घर को सजाते हैं, जो ख़राब शराब बर्तन होता है उसको चेंज करके दूसरा बर्तन लाते हैं। ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था सावित्री की शादी में, सब कुछ सिंपल तरीके से हुआ था। गृह प्रवेश भी सिंपल तरीके से हुआ था, ना ही रिसेप्शन हुआ था, ना ही इसकी फैमिली मेम्बर को आता पता है। जैसे लगता है ना कि बहुत बड़ा संदिग्ध मामला है, यही बोल सकते हो ना, क्योंकि अभी भी संदिग्ध ही है। मगर इस बात पे हम सब इसलिए स्टॉप हैं कि चलो कंटिन्यू अभी हम सावित्री के तीन से चार महीने से बहुत सारे सब्सक्राइबर जुड़े हैं, वैसे तो हम सब बहुत हैं, मगर जब से शादी हुआ है सावित्री का तो तीन से तीन महीने से तीन से चार महीने से हम सब सावित्री के कंटिन्यू वीडियो देख रहे हैं, जिसमें अब सावित्री ही बता सकती है कि क्या इसकी परेशानी थी, क्यों ऐसे लड़का से शादी किया। एक तो उम्र में ज़्यादा है लड़का लड़का को उम्र बहुत हाईएस्ट है, चालीस का तो पक्का होगा, चालीस पैंतालीस का तो उम्र दिखता है। कितना भी मोटा हो जाए, कितना भी गुलफुल शरीर हो जाए, बंदा खाने पीने वाला क्यों ना हो, मगर उम्र जो है ना सामने से दिखती है। चलिए भाई सामने उम्र को भी रख दो साइड में। लोग बोलते हैं कि जहाँ प्यार होता है वहाँ पे उम्र नहीं देखते हैं, इसको भी रख दीजिए, मगर पहला नंबर तो उम्र है, उसके बाद न रहने की सही से अस्थिरता है, जगह है, नहीं पीने की पानी की व्यवस्था है, कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है। एक एक चीज़ सावित्री जो है अपने पैसे से, अपने बदौलत से संजोग रही है, एक एक चीज़ को व्यवस्था कर रही है। तो इसलिए मुझे सावित्री पे, सावित्री की मैं वीडियो देखती हूँ ना, सच्ची बताऊँ दिल से ना मतलब रोना आता है सावित्री के वीडियो देख के कि इतनी कम उम्र में इतना बड़ा मतलब फैमिली संभालना खुद के बदौलत, मतलब सच में सावित्री को सच में मतलब प्राइज़ तो मिलना ही चाहिए, अवार्ड तो मिलना ही चाहिए यूट्यूब की तरफ से। क्योंकि देखिए इसका विकलांग ननद है। अब सावित्री ने, अब सावित्री का अगर पर डे की वीडियो देखते हो ना, सावित्री के चेहरे से खुशी ही गायब है। मतलब हंसती तो है, लोगों को पब्लिक को दिखाती है हंस के, मगर जो रियल की हंसी होती है, जो दिल से हंसी निकलती है ना, मतलब सामने वाला से सब कुछ भूल जाता था, बिंदास होके हंसता है। जैसे सावित्री पहले गरीब थी, सावित्री का जो मायके है मतलब ठीक ठाक था, खाता पीता घर तो था ही, इतना भी वो नहीं था, मगर दिल से हंसी निकलती थी, कोई भी चीज़ें करती थी तो दिल से करती थी। मगर यहाँ पर ना अभी सावित्री तो हंसती है मगर बोझ के साथ हंसती है। यहाँ पे मैं बात करती हूँ, सावित्री ने बोला था ए जनवरी नए नए साल पे बोली थी कि खरमास ख़त्म हो जाएगा, यानी शुभ समय आ जाएगा, चौदह जनवरी के बाद हम जाएंगे मैके। अब यहाँ पे सावित्री का भाई अब नाम तक नहीं लेता कि मैं दीदी के लाने जाऊंगा दोस्तों, अभी फ़िलहाल ही लाने जाऊंगा, अभी कुछ टाइम बाद लाने जाऊंगा, पंद्रह बीस दिन के अंदर जाऊंगा, कुछ भी होता है ना ऐसे, अभी कुछ भी इसके बारे में चर्चा नहीं करता है। और सावित्री भी बेचारी अब बातें नहीं करता। तो सावित्री भी बीच में बोलती थी कि मैं जाऊंगी अपने मायके जाऊंगी, पापा के याद आ रहा है, जीजा के याद आ रहा है, जीजा की तबीयत ख़राब है, बहुत सारी चीज़ें ऐसे बोलती है। अब ये सावित्री के भाभी का, अंजलि का हाथ जल गया, इसका तो बार बार हाथ जल रहा है। सनातन बोल रहा है क्या पता किस तरीके से वो खाना बनाती है, इसका बार बार हाथ जल रहा है। पहले भी वहाँ गांव में भी रहती थी तो हाथ जल गया था, और नए घर में शिफ्ट हुई है वहाँ भी हाथ जल गया है।
तो देखिए, अब सावित्री अब मायके जाने के लिए कोई जिद नहीं करती है। अब क्या पता इसके बीच में क्या चल रहा है, नहीं चल रहा है, मगर सच में सावित्री बहुत ही स्ट्रांग लड़की है, बहुत ही अच्छी लड़की है, मगर सावित्री के हस्बैंड मुझे अभी तक इनके बारे में समझ में नहीं आता। कितना संदिग्ध फैमिली है, कोई चीज़ की व्यवस्था नहीं है, न रहने का, न पीने का, न सही तरीके से खाने का। खाने की भी व्यवस्था सावित्री खुद करती है, जब से गई है तब से, बर्तन से लेके सब कुछ तक। और जो चालीस हज़ार की होटल की बात है, ये तो बिल्कुल हंड्रेड परसेंट फ्लॉप है। और सावित्री अगर पैसा खर्चा किया है, सावित्री ने अपने तरफ से पैसा खर्चा किया, अगर नहीं किया है, जैसे कि जो स्टॉक वाले ने उनको बुलाया था, अब जो स्टॉक वाले कोई भी इंसान को बुलाते हैं ना तो स्टे करवाते हैं, एक दिन दो दिन, आपसी में बात हो जाती है कि एक, एक, एक अगर कितने दिन के वीडियो शूट करना है वो हिसाब से उनको स्टे करवाते हैं, सब कुछ जो स्टॉक के तरफ से ही मतलब रहता है, ठीक है। तो ये सारी बातें गलत है। सो दोस्तों, बस आज के लिए इतना ही। आशा करती हूँ वीडियो पसंद आई होगी। अगर कुछ भी अगर मैं गलत बोल दिया हूँ, वैसे मैंने कुछ भी गलत नहीं बोला है। सनातन ने अगर सावित्री की हेल्प किया है तो सनातन का फ़र्ज था, क्योंकि उसने ऐसा लड़का को चूज किया। और अगर सब कुछ अगर देना ही था सनातन को, तो ऐसा लड़का से क्यों शादी किया? जब बिना सोचे समझे 10 लाख रुपए निकाल के दे दिया कि मैं दीदी के दे रहा हूँ, तो ये शादी के ऊपर प्रश्नवाचक चिन्ह है। एक तो लड़का की उम्र ज़्यादा है, ऊपर से खाने पीने की व्यवस्था भी सही से नहीं कर पाता है, ऊपर से बर्तन का भी व्यवस्था नहीं है, न रहने के ठिकाना न पीने के ठिकाना, सब कुछ संदिग्ध है, उसकी फैमिली भी संदिग्ध है। सो दोस्तों, कमेंट बॉक्स खुला है, अगर वीडियो पसंद आई है तो अपना राय कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। अगर जाने अनजाने में अगर कुछ मैं जोश में आके गलती बोल दिया हूँ तो। सो दोस्तों, जाते जाते मैं ये बात बोलना चाहती हूँ, सावधान रहें, सुरक्षित रहें, सतर्क रहें। अगर आप सावधान, सुरक्षित, सतर्क रहेंगे तो हमारा देश में क्राइम होने से काफ़ी हद तक बचाव हो सकती है। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, bye bye, जय हिंद, जय भारत।